हजारों फुट उंचे पहाड या फिर हजारों फुट गहरी खाईयां ना पेड़ पौधे ना जानवर ना पक्षी हड्डियों को गला देने वाली ठंड हम बात करें हैं सियाचीन की जो 76 किलोमेटर लंबा दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा ग्लैश्यर है और हिमाले के करा कोरम रेंज में है सियाचीन दुनिया का सबसे उंचा युद्ध ख्षेत्र है और सामरिक रूप से भारत के लिए बेहद महत्वपून है यह ऐसा युद्ध ख्षेत्र है जहां दुश्मनों की गोली बारी से ज्यादा मौसम की मार से सैनिकों को जूजना पड़ता है हम यह सियाचीन में भारतिय सेना के जवानों की जिन्दगी के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके बारे में आपने शायद कल पना में भी नहीं सोचा होगा 20,000 फीट के उचाई पस्थित दुनिया के इस सबसे उचे रणक शेत्र के हर कदम पर मौत का खत्रा है सियाचीन में अकसर दिन में तापमान शुन्य से 40 डिगरी नीचे और रात में माइनस 70 डिगरी तक चला जाता है पूर में चीन की सीमा लगती है और पश्चम में पाकिस्तान की आए दिन होने वाले हिंस खलन, मेटल बाइट, अत्यादिक उचाई पर होने वाली बिमारियों के साथ सांस उखाडने और हड़ियां गला देने वाली बर्फ बारी के बीच ये हमारे अदम में साहसी जवान ही है जो अपनी आखों की रोशनी जाने या शरीर के अंगों को खोने की परवाह किये बिना सीमा की रक्षा करते हैं लांस नाइक हनुमन थप्पा जो आपको याद ही होंगे जिनने हिम्स्ख्रन के छे दिन बाद बर्फ के नीचे से जिन्दा निकाला गया था लेकिन बाद में वो भी जिन्दगी की जंग हार गये थे दे ट्रिब्यून की रिपोर्ट के अनुसार सीयाचीन की रक्षा करते हुए 1984 से अब तक करीब 900 सैनिकों की मौत हो चुकी है और यहां हर महीने दो सैनिक जिन्दगी की जंग हार जाते हैं सीयाचीन ग्लैशियर में भारतिय फोज की करीब 150 पोस्ट है जिनमें करीब 10,000 फोजी तैनात रहते हैं सीयाचीन में तैनाती के तीन महिने के दारान सैनिकों को नहाने को नहीं मिलता नहीं वो दाड़ी बना पाते हैं हर रात अपनी चौकी के सामने से उन्हें बर्फ हटानी पड़ती है क्योंकि बर्फ नहीं हटाई जाए तो बर्फ के दबाव से जमीन फटने का खत्रा रहता है आप खाना पीना छोड़ सकते हैं आपको नीद ना आने की बीमारी हो सकती है यही नहीं आपकी याददास्त भी जा सकती है पीने के लिए बर्फ पिंगलानी पड़ती है हाथ में डबल दस्ताने पहनना जरूरी है ताकि चमड़ी राइफल के ट्रिगर को नहीं चुए शरीर का ये हिस्सा गवाना भी पड़ सकता है रात में टेंट में सोते समय हर एक घंटे में संत्री सभी जवानों को जगाता है ताकि कम ऑक्सिजन के कारण कोई मर ना जाए पेट्रोलिंग पर जाने वाले सैनिक एक के पीछे एक लाइन में चलते हैं और एक रसी सबकी कमर में बंदी होती है कमर में रसी इसलिए बंदी होती है क्योंकि बर्फ कहां धस जाए इसका पता नहीं रहता और अगर कोई एक व्यक्ति खाई में गरने लगे तो बाकी लोग उसे बचा सकें हालात इस कदर खराब होते हैं कि आप यहां ठीक से बोल भी नहीं सकते यहां सियाचीन में रहकर ड्यूटी करना कितना मुश्किल और तकलीफ दे है सियाचीन में बर्फिला तूफान करीब 3 सपता तक रह सकता है बेहत कम समय में यहां हवा की रफतार 100 किलोमीटर प्रतिगंटा पकड़ सकती है जिस समय तूफान चल रहा होता है सैनिक बेलचा लेकर बर्फ हटाने में जुटे होते हैं जी हां अगर वो ऐसा नहीं करेंगे तो जल्दी ही चौकी इतिहास में तबदील हो सकती है दुनिया के सबसे उचे रणक्षेत्र सियाचीन में भारत और पाकिस्तान की फौज पिछले 3 दशकों से आमने सामने डटी हुई है 1984 से पहले सियाचीन में इस्तिति नहीं थी वहां किसी भी देश की फौज नहीं थी हमारे लिए इतना सब हमारे देश के जवान छेलते हैं फिर भी विश्व में शायद भारत ही ऐसा देश होगा जहां राष्ट्रिय सेना के प्रती अभध्र और असयमित भाशा बोलने वाल क्योंकि वो अपनी जान हर पल खत्रे में डाल कर वहां तैनात रहते हैं तकि हम चैन की नींद सो सकें किसी गजरे की खुश्वू को महकता छोड़ाया हूं मेरी ननी सी चिडिया को चहता छोड़ाया हूं मुझे सीने में अपने तू लगा लेना ऐ भारत मां मैं अपनी मां को तरस्ता छोड़ाया जाए हिंद